हेलो गाइस, कैसे आप सब लोग? आशा करता हूं आप सब लोग बढ़िया होंगे। तो आज की इस वीडियो में एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट और यूजफुल टॉपिक को कवर करेंगे। देखिए, अगर आपका बजट 8.5 लाख से लेकर के 16 लाख तक है तो ये वीडियो सिर्फ आपके लिए है, क्योंकि इसी बजट में इंडियन कार मार्केट में बहुत ज़्यादा रश है। Compact SUV और Mid Size SUV का जो टक्कर है वो इसी प्राइस ब्रैकेट में है। तो आपके लिए कौन सा गाड़ी सही रहेगा, Compact SUV या फिर Mid Size SUV? दोनों में क्या कुछ खूबियां है और कमियां है, इस वीडियो को आप आगे देखते रहिए। आज की इस वीडियो में एक बहुत ही ज़्यादा प्रैक्टिकल तरीके से आपका पैसों का 100% यूटिलाइजेशन देने वाला हूं। आप जब कभी भी अपना हार्ड अर्न मनी एक कार पर लगाते हैं तो आप चाहते हैं कि उस कार का असली वैल्यू, असली मजा आप ले सकें। देखिए, अगर आप SUV लेना चाहते हैं तो Compact SUV और Mid Size SUV में आता कौन कौन सा गाड़ी है। Compact SUV में Nexon, Brezza, Sonet, Venue जैसे गाड़ी आती है। वहीं पर Mid Size SUV में क्रेटा, सेल्टोस जैसी गाड़ी आती है। Compact SUV गाड़ी का लेंथ 4 मीटर से कम होता है और जो Mid Size SUV है उसका लेंथ 4 मीटर से ज्यादा होता है। Mid Size SUV गाड़ी थोड़ी बड़ी होती है, चौड़ी होती है, उसके अंदर स्पेस भी बहुत ज्यादा मिलता है Compact SUV के मुकाबले। देखिए, अगर आपका बजट 12 लाख से 16 लाख के बीच में है तो Mid Size SUV में क्रेटा, सेल्टोस जैसे गाड़ियों का जो बीच वाला वेरिएंट है वो आपके लिए अवेलेबल हो जाएंगे। जैसे क्रेटा में एस डीजल आप आराम से परचेज कर सकते हैं इसी प्राइस ब्रैकेट में, लेकिन वहीं पर Compact SUV का टॉप एंड मॉडल मिलने वाला है इसी प्राइस ब्रैकेट में। तो देखिए, छोटी गाड़ी का टॉप एंड को छोड़ करके बड़ी गाड़ी का मिड वेरिएंट लेने का क्या फायदा है वो मैं आपको बताता हूं। अगर आप Nexon, Venue, Brezza, Sonet को छोड़कर क्रेटा को परचेज करते हैं तो इन सब के कंपैरिजन में क्रेटा में जो स्पेस आपको मिलेगा वो ज्यादा मिलेगा, कंफर्ट जो आपको मिलेगा गाड़ी में वो ज्यादा मिलेगा। क्योंकि क्रेटा लंबी चौड़ी गाड़ी है तो अंदर का स्पेस बेहतर होगा, अंदर जो सफोकेशन फीलिंग होता है वो आपको नहीं होगा, गाड़ी में जो एयरीनेस है वो आपको ज्यादा मिलेगा। गाड़ी में जैसे आप सफर करते हैं, लॉन्ग टूर पे चले जाइए, क्रेटा में आपको थकावट बिल्कुल नहीं महसूस होगी। Compact SUV में जो गाड़ी है वो कॉम्पैक्ट है, नाम से ही पता चल रहा है, तो सफोकेशन जैसा जो फीलिंग है वो आपको आएगा Compact SUV में। तीसरा बड़ा रीजन, क्रेटा अपर सेगमेंट की कार है Compact SUV से। अपर सेगमेंट की कार का मतलब है बेहतरीन रीसेल वैल्यू। आप टॉप एंड मॉडल Nexon का रीसेल देख लीजिए और क्रेटा का मिड वेरिएंट का रीसेल देख लीजिए, दोनों में आपको काफी फर्क देखने को मिलेगा। क्रेटा लेने का चौथा बड़ा कारण यह है कि ये एक बड़ी कार है। बड़ी कार के अंदर जो है स्पेस मैनेजमेंट बेहतर होता है, स्टेटस सिंबल भी आपका बेहतर होता है। अगर आप एक Compact SUV गाड़ी लेकर के आते हैं तो देखने में वो गाड़ी जो है क्रेटा से हमेशा छोटी ही लगेगी। क्रेटा का कौन सा मॉडल आप ले रहे हैं वो मैटर नहीं करेगा, साइज के मामले में, स्टेटस सिंबल के मामले में क्रेटा हमेशा Compact SUV जितनी भी गाड़ियां हैं उनसे आगे रहेंगी। अब बात करते हैं, अगर आप Compact SUV का टॉप एंड वेरिएंट लेते हैं तो उसमें आपको क्या कुछ फायदा मिलने वाला है। सबसे पहला, Compact SUV जो गाड़ी है वो स्मॉल गाड़ी होती है, छोटी गाड़ी होती है, इजी टू पार्क है। अगर लेडीज लोग गाड़ी चलाते हैं तो मेरे हिसाब से Compact SUV उनके लिए बेस्ट चॉइस होगा, क्योंकि जो फीचर्स है वो बहुत ही ज्यादा मिल जाते हैं टॉप एंड वेरिएंट में। साथ साथ में जो गाड़ी है वो छोटी है, कहीं पर भी पार्क हो जाएगी, कहीं पर भी वो आराम से कन्वीनियंटली उसको चला सकते हैं। इनफैक्ट अगर आप थोड़ा सा कंजेस्टेड सिटी में रहते हैं तो ट्रैफिक के कारण आपको डेली परेशान होना पड़ता है, तो यहाँ पर जो Compact SUV का ऑटोमेटिक वेरिएंट है उसको आप परचेस कर सकते हैं इस प्राइस ब्रैकेट में। डेली टू डेली ट्रैफिक में वो आपको चलाने के लिए ज़्यादा कंफर्टेबल हो जाएगा। साथ साथ में छोटी गाड़ी है, आपको बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट भी फील होगा गाड़ी को चलाते वक्त। कहीं पर भी पार्क हो जाएगा, पार्किंग के लिए उतना ज़्यादा जगह की ज़रूरत नहीं है। यू टर्न लेने में भी आपको बहुत ज़्यादा आसानी होगी। ट्रैफिक में, सिटी में चलाने के लिए Compact SUV का automatic is the best choice. और टॉप एंड वेरिएंट होने के कारण आपको बहुत सारे फीचर्स भी मिल जाते हैं। हालांकि वो फीचर्स कितने यूज होते हैं वो मैं नहीं कह सकता, क्योंकि ज़्यादातर जो फीचर्स होते हैं वो गिमिकी फीचर्स होते हैं, लेकिन फिर भी फीचर्स तो गाड़ी में मिलते हैं। अब आपने दोनों का ही खूबियां और कमियां जान लिया है। कंफ्यूजन को अगर सिंपल भाषा में क्लियर किया जाए तो देखिए, अगर आपका बजट 8.5 लाख रुपए से 11 लाख रुपए के बीच में है तब आपके लिए Compact SUV सही रहेगा, क्योंकि उस प्राइस में Mid Size SUV आता ही नहीं है। लेकिन अगर आपका बजट 12 लाख से 16 लाख के बीच में है और आप एक मैनुअल गाड़ी खोज रहे हैं और जो फीचर्स है वो आप उतना ज़्यादा यूज़ नहीं करते हैं, तो फिर आप Compact SUV का टॉप एंड मॉडल लेकर के करेंगे क्या? देखिए साहब, गाड़ी के अंदर जब आप रहते हैं तो जितना ज़्यादा आप फीचर्स को यूज़ करते हैं उससे ज़्यादा आप उसके सीट्स को यूज़ करते हैं, उसके स्पेस को यूज़ करते हैं। वैसे कहा जाए तो ऑल्टो 800 भी 5 सीटर कार है, उसमें भी 5 लोग बैठ पाएंगे, लेकिन क्रेटा जितना मज़ा क्या उसमें आएगा? बिल्कुल भी नहीं आएगा। क्यों नहीं आएगा? क्योंकि क्रेटा का जो स्पेस है वो बेहतरीन है, व्हील बेस बेहतरीन है, चलाने में मज़ा बेहतरीन है और बड़ी गाड़ी रखने का, उसे चलाने का, उसमें चढ़ने का मज़ा कुछ और ही है मेरे भाई। अगर आपके पास में या फिर आपके रिलेटिव्स के पास में टॉप एंड वेरिएंट गाड़ी है तो उनसे पूछ कर देखिएगा कि जो गिमिक्स वाले फीचर्स हैं वो कितना यूज़ करते हैं उन फीचर्स का। मैं आपको एक सिंपल क्वेश्चन करता हूं, जब कभी भी आप गिमिक वाले फीचर को देख करके टॉप एंड वेरिएंट गाड़ी लेने का प्लान करते हैं तो अपने आप से पूछ करके देखिएगा कि उन फीचर्स का यूज आप कब करेंगे और उस फीचर को यूज करके आपके कंफर्ट में, गाड़ी चलाने का मजा में और जर्नी में क्या इंप्रूवमेंट आएगा। इस तरह से आप थोड़ा सा प्रैक्टिकल दिमाग को लगा के गाड़ी लेंगे तो गाड़ी का और अपने पैसों का जो अच्छा इस्तेमाल है वो आप कर पाएंगे। वीडियो अगर इन्फॉर्मेटिव लगा है, पसंद आया है तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए। इसी तरह के वीडियोस आगे देखना चाहते हैं कमेंट कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर लीजिए। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।